नमस्कार, Edusat लेक्चर में आप सबका स्वागत है। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, यह बाजारवाद का समय है। खास करके सन उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जब विश्व ग्लोबलाइजेशन यानी वैश्वीकरण, लिबरलाइजेशन यानी उदारवाद और प्राइवेटाइजेशन का जब दौर आया, उसके बाद से लगातार बाज़ार हम पर हावी होता जा रहा है। चाहे रहन सहन हो, खान पान हो, सब पर बाज़ार हावी है। और वह स्थिति पढ़ाई में भी देखने को मिल रहा है। आपका पाठ्यक्रम का चयन हो या कोर्स, आ, कौन कोर्स करें क्या नहीं करें, इस पर भी अगर चर्चा होती है तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि क्या इसमें रोज़गार के अवसर हैं या नहीं। तो निश्चित तौर पर अभी दाखिला का समय है, आप जब फॉर्म भर रहे हैं तो आपके भी दिमाग में यह चल रहा होगा कि क्या मैं इस कोर्स में एडमिशन लूँ या नहीं। और ख़ास करके ऐसी स्थिति तब पैदा होती है जब आप सोशल साइंसेज में एडमिशन लेना चाहते हैं। क्या हम हिस्ट्री पढ़ेंगे तो कोई जॉब मिलेगा, समाज अध्ययन पढ़ेंगे तो जॉब मिलेगा, पॉलिटिकल साइंस पढ़ेंगे तो मिलेगा। इस तरह की कई तरह के बातें आपके दिमाग में चलती है और आप यह तय नहीं कर पाते हैं कि आखिर क्या इस कोर्स करने के बाद हमको करना होगा और कैसे करें। तो लेकिन सच्चाई यह है कि सोशल साइंसेज में काफ़ी एवन्यूज हैं, काफ़ी रोज़गार के अवसर है। अगर आपको पता है तो इससे भी आप जो मैनेजमेंट करते हैं या कंप्यूटर साइंस करते हैं या अन्य डिग्रियां पाते हैं, उनके साथ आप मैच कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। तो कौन-कौन से वो अवसर हैं, आज हम लोग चर्चा करेंगे और किस प्रकार उस अवसर को आप अपने अनुकूल बना सकें, उससे लाभ उठा सकें, इस पर भी चर्चा होगी। और चर्चा के लिए स्टूडियो में हैं Dr. Satish Kumar. आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी हरियाणा में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं पॉलिटिकल साइंस के और इन विषयों पर ख़ास रुचि रखते हैं और लोगों को काउंसलिंग भी करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि उनका ज्ञान हम लोग के लिए आज लाभदायक साबित होगा और आप उस ज्ञान से लाभान्वित होंगे। इस उम्मीद के साथ डॉक्टर कुमार को आमंत्रित करता हूं कि वे अपना व्याख्यान शुरू करें। Welcome sir.
नमस्कार। Today on very different note I am here to deliberate about the opportunities in social uh, science. And I would like to begin with a very positive note कि जो भी विद्यार्थी Social Science में एडमिशन लेने के लिए इच्छुक हैं या उसे अपना करियर बनाने का निर्णय ले चुके हैं, तो उनको घबराने या बहुत ही अप्रहेंसिव होने की ज़रूरत नहीं है कि जिस तरह से बाज़ारवाद निश्चित रूप से जीवन के विभिन्न पहलुओं को प्रभावित किया है, तो करियर अपॉर्चुनिटीज़ को भी उसने नए सिरे से डिफाइन किया है। और उस नए डिफिनीशन में अपने आप को फिट करना, that is one of the major challenges which we all have to fit into the new system. What are the major requirements of that particular career. तो इसके जाने के पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड में जो हायर एजुकेशन का सिस्टम हमारे यहाँ पर है उसको समझना ज़रूरी होगा, तब हम अपने आप को बेहतर तरीके से ये स्किल कर पाएंगे कि जो परिस्थितियाँ अभी उत्पन्न हुई हैं उसमें और आने वाले समय में कौन सी परिस्थिति, कौन सा चीज़ हमारे लिए बेहतर होगा। और we can also scale our strength and ability in what and uh, capacity we need to develop and how much deep inside the sea we can go, and maybe uh, to certain extent against the uh, current uh, we need to uh, do certain exercise to learn swim against the current. ये ये सारी बातें हैं, इसमें बिल्कुल ही दो मत नहीं है कि जितने भी प्रोफेशनल कोर्सेज हैं उसकी फ़ी बहुत हाई है, चाहे वो मैनेजमेंट में आप किसी ने एडमिशन लिया हो या बाकी उससे मिलते जुलते जो कोर्सेज प्रोफेशनल कोर्सेज है उसमें एडमिशन लिया हो, तो जहाँ पर 10 लाख 12 लाख फ़ी देने के बाद लोग उसमें एडमिशन लेते हैं, तो मार्केट ड्रिवन अपॉर्चुनिटीज़ उनके पास निश्चित रूप से आती है और वो उसमें एडजस्ट हो जाते हैं। Social science में जहाँ पर हम कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं वहाँ पर फ़ी आज भी बहुत ही नॉमिनल है, पैसा बहुत कम खर्च होता है। तो वैसी परिस्थिति में आ, हमें मिनिमम सब्सिडाइज फ़ी देने के आधार पर जो एजुकेशन हमें प्राप्त हो रहा है वो उसके आधार पर हमारी, हमारा स्ट्रेंथ कितना है, हमारी एबिलिटी कितनी निखर कर सामने आई है, वो जानना भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो जो those are, those are the student who are from the social science discipline like political science, economics, history, uh, philosophy, um, public administration, uh, IR and uh, some other sister disciplines. If they are doing a graduation in, in one of these uh, subjects, the most important part, the most important part is about a very sound knowledge of the subject. जब हम करियर अपॉर्चुनिटीज़ की बात करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण lacuna, and it is very unfortunate turnout about the higher education in India is the lack of lack of subject knowledge. ये हम सभी जानते हैं कि पिछले दो दशकों में परिस्थितियां बिल्कुल बदल गई हैं। मीडिया से लेकर बाकी क्षेत्रों में management has become more important than knowledge, and to certain extent they are driving the knowledge in their own way. But that does not mean that the importance and relevance of knowledge has come down. और social science एक ऐसा एरिया है which has a lot of pools of knowledge. जिस समाज की हम बात करते हैं, जिस देश की बात करते हैं, जिनके लिए ये सारे professional courses for the time being जो क्रिएट हुए हैं, उसमें अगर आप थोड़े समय के लिए चिंतन करें और देखें तो जो मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स पूरे भारत के विभिन्न शहरों में मशरूम किए हैं, वो पिछले तीन दशकों का डेवलपमेंट है। Management course itself was started initially in America in the beginning of 20th century, but it became popular in India after 1970s and more popular after the LPG period.
और इतने तीन दशकों में, दो दशकों के अंतर्गत आपने देखा होगा कि जिस तरीके से इकोनॉमिक स्लाइड डाउन पूरे दुनिया में हुआ, उसका इम्पैक्ट सीधे कोर्सेज पर पड़ा। And in the last few years, if you check out the intake capacity of the different management institutes in India, it has drastically come down. The placement among the management institutes have been also challenged. Why it is so? It is, it is a matter of great concern, and it is also a matter of for us to analyze why this changes. A course has been become so popular that everyone, everybody wants to be an MBA, to have an MBA degree, and all of a sudden there is a slump. This cannot happen to a social science. Why it cannot happen to social science? Because social science is the subject, is the discipline of different, uh, areas, whether it is sociology, anthropology, uh, public administration, political science, international relations, economics, philosophy. These are the subjects which create the society, which create the state, it create the human beings, and the kind of knowledge, the kind of experience, the kind of informations which we gather through the subjects are not temporary, are these are the permanent features. तो जब हम इन विषयों को पढ़ते हैं, अगर हम पॉलिटिकल साइंस के विद्यार्थी हैं तो तीन साल के ग्रेजुएशन के कोर्स में अगर सही तरीके से आपने उसे पढ़ा है तो स्टेट के बारे में, सोसाइटी के बारे में, इंटरनेशनल स्फीयर के बारे में, ज्योग्राफी के बारे में, जियो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस के बारे में बखूबी आप परिचित हो जाएंगे। उसी तरीके से अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ा है, micro economics, macro economics, international economics के जो डायनेमिक्स इवॉल्व कर कर आ रहे हैं और दुनिया आर्थिक संकटों के दौर से गुजर रही है, भारत मुद्रास्फीति के कगार पर खड़ा है। कई दिक्कतें पिछले कुछ दिनों, चंद दिनों में, महीनों में भारत में भी देखी जा रही है कि भारत का रुपया डॉलर के मुकाबले कमज़ोर होता जा रहा है। ये सारे जो फीचर्स हैं वो एक Social Science का विद्यार्थी अपने डिग्री कोर्स और पीजी कोर्स के दौरान सीखता है, जानता है, समझता है। और ये समस्या, ये जानकारी क्षणभंगुर नहीं है, ये परमानेंट है। These are the permanent features that makes your skill concrete and substantive. उसी तरीके से आप समाजशास्त्र जब पढ़ते हैं तो समाज के भीतर की बनावट, जाति के आधार पर समाज का निर्धारण, एक बेहतर समाज की परिकल्पना अपने देश के भीतर दुनिया के अन्य देशों के अध्ययन के आधार पर अपने समाज को नए सिरे से व्याख्यात करना, ये सारी बातें आप सीखते हैं। तो इन सारे इन इस प्रोसेस में while learning and doing the exercise of your subject during the degree course, that empowers you, that enables you to know a lot about it. जैसा कि मैंने कहा कि every subject changes with its time. If it doesn't change, it will become stagnant. So, in most of the social science, you might have been, uh, finding in different universities, the same subject is known by our different names. Like in the, in the, uh, uh, political science, if you go to any university, you will find 10 different centers which have come out excused from the political science, like human rights, human rights studies, democratic studies, law and governance, peace and conflict studies. Likewise, why it has been so? It has been so because of the emergence of the problems in and around the world. If you compare the syllabus, the contents which we read, the students go through while doing this course, are more or less the same which we have been undertaking in a degree course of political science. But the name have been changed to fit into the new reality of our time. क्योंकि आज जब पॉलिटिकल साइंस आप पढ़ते हैं तो केवल ट्रेडिशनल मेथड के आधार पर स्टेट को जानने से पूरी बातें नहीं जान हो पाती। आज हमारे देश के भीतर और पूरी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट का माहौल है। वो जातीय आधार पर कॉन्फ्लिक्ट हो, धर्म के आधार पर कॉन्फ्लिक्ट हो, इकोनॉमिक रिसोर्सेज के आधार पर कॉन्फ्लिक्ट हो, तो आखिर कॉन्फ्लिक्ट होता क्यों है? इन सारी चीज़ों की जानकारी इस नए डिसिप्लिन में जो पॉलिटिकल साइंस से निकल कर आए हैं आपको मिलती है। उसी तरीके से इकोनॉमिक्स में भी micro economics of macro economics, applied economics, जिसमें केवल ट्रेडिशनल इकोनॉमिक्स की बातें आप नहीं सीखते, बल्कि जो समस्याएँ दिन प्रतिदिन एक व्यक्ति, एक परिवार, एक समाज, एक राष्ट्र और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय उन नीतियों से बदलता है, अगर उसको वो विषय अपने सिरे नए सिरे से व्याख्यात नहीं कर पाता है, if that subject fails to underline the problems, the emergence of the problems, then the relevance of the subject becomes redundant. And that is why the applied disciplines from a parent discipline have flown up and they've created a new opportunities for the students, those who are taking these courses in UG and PG. अब अपॉर्चुनिटीज़ के पहले मैं कुछ बुनियादी बातें बताना चाहूँगा अपने अनुभव के आधार पर कि आखिर क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए अपने करियर को दुरुस्त और मजबूत करने के लिए। Let's be very frank and pragmatic that merely doing the course will not guarantee you a job. And now the same thing is happening in the management courses also and, uh, different professional courses where the mushrooming of the different private institutes have come up in and around of India, that they do not provide 100% guarantee of the jobs eh, despite having invested more than 10 lakhs in doing this course.
उन सारे कोर्सेज में भी अब कोई गारंटी नहीं है। अगर केवल मियरली आपके पास सर्टिफिकेट है अगर नॉलेज पुल नहीं है आपके पास, तो आपने दो साल तीन सालों में कुछ भी नहीं सीखा, merely you have acquired the degree and certificate, that will not provide you the guarantee of a job. So let's be very pragmatic and honest कि क्या-क्या चीज़ें हैं Social Science में जब हम यूजी कर रहे हैं और परिस्थितियाँ के अनुरूप पीजी भी करना पड़ रहा है, तो क्या-क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। जैसा मैंने कहा कि एक तो जिस विषय में आपने यूजी किया है उस विषय की अच्छी जानकारी is very important. अगर यूजी करने के बाद इकोनॉमिक्स में आप if you fail to analyze the economic problems of your country and the basic understanding of economics of your country, then there is no meaning of doing this course. तो सबसे पहले तो बेसिक जो कोर्स वर्क हैं उस चीज़ की जानकारी आपको होनी चाहिए। दूसरा जो महत्वपूर्ण आयाम आपके कैरियर को दुरुस्त बनाने के लिए ज़रूरी है वो है communication skill. If you are a student of social science and if your communication is weak, then the 50% chances of getting absorbed in uh, the opportunities which have been created in the last two decades are very high. So you, we need to evolve, we need to develop the skills of a, a good communicator. और वो बातें पढ़ने से आएंगी। केवल पढ़ने के साथ साथ language written as well as verbal communication को दुरुस्त करना होगा। जब आप किताबें पढ़ते हैं, किताबों सब्जेक्ट के साथ साथ इस बात की भी तहकीकात आपको करनी होगी कि लैंग्वेज को और कितना बेहतर बना सकते हैं। कई जगहों पर आप जाएंगे इंटरव्यू के लिए, तो परिस्थितियां इस तरह की आ सकती हैं। Being a student of social science, you may be asked to sit on the computer and write a page, or write 500 words on any theme which you like to express. It may be game, it may be food, it may be your hobby, or any political or social economic events which you have come across. तो उस परिस्थिति में जो जॉब गारंटर है वो ये देखना चाहता है कि इस स्टूडेंट में रिटन और रिटन कम्युनिकेशन की स्किल कितनी मजबूत है। अगर आप 500 वर्ड में 10 गलतियां कर दिए तो आपके प्रोस्पेक्ट वहीं पर कमज़ोर पड़ जाएंगे। तो written communication becomes very meaningful exercise in, in some of the areas where we would be appearing for interview and seeking jobs. तो इस बात का इसको इसको निगेटिव टर्म्स में बिल्कुल लेने की ज़रूरत नहीं है कि ये नहीं हो सकता है। कहा भी जाता है कि writing makes a man perfect. जब आप लिखते हैं उस समय आपके विचार more than 90% of your organs, brain are very active. Your thought process, your concentrations are on the peak. So these are the skills which cannot be learned in a day, that needs to be the part of your life. While going through any books, do not read any book in casually, whether it is a novel or magazine or any political uh, events, social or economic, any anything which you read it, read it with seriousness, read it with a motive that I need to develop a skills of communications, whether it is a verbal or written communication. That will empower you in the long term, and you can find a difference after 3 years. Once you are going to get the degree of UG and uh, looking for a job in the market, definitely that Understanding, that decision of becoming a good communicator will help you out in finding a, a very suitable a job which you are aspiring for. तो ये चीज़ें बिल्कुल ध्यान में रखें कि अपने स्ट्रेंथ को, जो Social Science का महत्वपूर्ण आधार है, पहला मैंने नॉलेज की बात की कि अपने विषय पर पूरी पकड़ आपकी होनी चाहिए। दूसरा, कम्युनिकेशन रिटन एंड वर्बल दोनों महत्वपूर्ण होने चाहिए। तीसरा, इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच पहले भी यूजफुल था, लेकिन आज की तारीख में इट बिकम्स मोर डिमांडिंग। अगर आप इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं और अपने दायरा को केवल इकोनॉमिक्स तक ही सीमित रखे हुए हैं, क्योंकि आपका सिलेबस ही इस तरीके का बनाया गया है जो इंटरडिसिप्लिनरी है, केवल आपको उसको टैप करने की ज़रूरत है, उसको फॉलो करने की ज़रूरत है और उसे इंटरलिंक करने की ज़रूरत है बाकी विषयों से। तो ये skill while doing this degree course evolve जब होकर सामने आएगा तीन सालों बाद, तो कई ऐसे सेक्टर हैं जिसकी चर्चा हम बाद में करेंगे कि आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा और you will feel very happy कि while listening this lecture, uh, idea has come up to my mind and uh, that has become a mantra for making my life much better. तो इन सारे तत्वों को, इन जो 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 स्किल हमने बताए, उन पर एक बार विचार आप करें और न केवल विचार करें बल्कि उसे अंगीकार करें, उसे अपने लाइफ में उसे इम्प्लीमेंट करें। जब तक उसे आप पालन नहीं करेंगे, केवल विचारों तक सीमित रहेगा, तो बातें वही की वही रह जाएंगी। तो बीइंग ए स्टूडेंट, चौथा स्किल जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, हो सकता है कि ये बोरिंग आपको लगे, लगा कि फिर ये तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में हम इस लेक्चर के माध्यम से सुनने आए थे और ये तो स्किल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, क्योंकि इसके बिना वो चीज़ें नहीं होंगी और वो चीज़ें जब नहीं होंगी तो मार्केट में आप रिडंडेंट एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे तक भटकते रहेंगे। पुराने ज़माने में बहुत सारे स्कॉलर, बड़े विद्वान भी कहते रहे, आपके घरों में माता पिता, मेरे पिताजी भी कहते थे कि बचपन के दस साल और बुढ़ापे के पचास साल, दोनों में से आपको चुनाव करना है, आप चुनाव कर लो, कौन सा आपको अच्छा लगता है। अगर मैट्रिकुलेशन के बाद ये जो दस साल का पीरियड है, एकेडमिक्स पीरियड जिसे कहते हैं, जिसमें गहन अध्ययन की ज़रूरत है, अब तो घटकर दस साल में नहीं, सात साल आठ साल हो गए हैं, या तो उसमें आप खूब मौज मस्ती कर लो, तो आने वाले पचास साल में आपकी आपकी पूरी ज़िंदगी गरीबी, बेरोजगारी और समस्याओं से जूझी रहेगी, या तो आप उस आठ दस सालों में खूब कड़ी मेहनत कर लो, गर्मी को गर्मी नहीं, जाड़े को जाड़े नहीं, सब कुछ अपना उसमें लगा दो, तो आने वाला पचास साल आपका बड़ा ही सुखद, आनंदमय और उन सारी भौतिक मानसिक सुविधाओं से संपन्न होगा जो एक आम व्यक्ति की धारणा होती है। तो चुनाव आपके हाथ में है। तो इस बात को भी गंभीरता से आपने, क्योंकि आप उस कोर्सेज में जा रहे हैं जहां पर पैसा नगण्य है, आप बीस पच्चीस रुपये या दो सौ पाँच सौ रुपये देकर किसी कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में आप पढ़ रहे हैं। आप प्रोफेशनल कोर्सेज में नहीं हैं जहां पर दस से पंद्रह लाख रुपए लगते हैं। तो उस सब्सिडाइज एजुकेशन का फ़ायदा और मार्केट फोर्सेस के बीच में अपने प्रेजेंस को बनाए रखने के लिए इन सारे तत्वों का, ये सारे स्किल्स का होना अत्यंत आवश्यक है। जब तक ये, these are the weapons in your hand, if you do not acquire these weapons, you will be very weak and feeble while fighting against the adverse market oriented system which are in operations within your country and outside your country. पांचवा skill which I would like to mention, and that is a part of our educational system and that is also related with the communications, is English. हम ये बिल्कुल मानते हैं कि दुनिया के कई ऐसे देश हैं जो औद्योगिक रूप से, टेक्नोलॉजी के रूप में अत्यंत विकसित हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद Japan, Germany, Look East, South East Asian countries और पिछले तीन दशकों से चाइना, जहाँ पर उसकी अपनी लैंग्वेज की तूती बोलती है। एक चाइनीज़ से आप मिलेंगे, वो अंग्रेजी नहीं जानता है, कम्युनिकेट इंग्लिश में नहीं कर पाएगा। इंग्लिश बोल लिखना टू सर्टेन एक्सटेंट, अल्फ़ाबेट को समझना जानता, उतना ही तक जानता है, लेकिन टेक्नोलॉजी के मामले में, साइंटिफिक डेवलपमेंट के मामले में दुनिया के किसी भी व्यक्ति से वो कमज़ोर नहीं है। हमारे देश में जो उपनिवेशवाद के अंतर्गत जितने भी देश थे, साउथ साउथ एशिया, भारत भी उसमें महत्वपूर्ण देश रहा, जहाँ पर मैकाले की लैंग्वेज पॉलिसी आज भी डोमिनेंट है। कई बार हमारे देश के भीतर बहस मुहावसे, राजनीतिकरण के कारण से लैंग्वेज को पॉलिटिक्स के रूप में देखा जाता रहा। कई छत्र regional leaders, they created a glitch that we are against the English and we want to evolve Hindi. वो स्ट्रगल का ज़माना फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में था, वो गया। आज मार्केट फोर्सेस का ज़माना है and there is no doubt about it. Since we failed to evolve Hindi or any language which can be, which can, being Indian can communicate within the country, has gone by. Now the challenge is to know your language, at the same time know the English as well. तो जो हिंदी या अन्य अपने रीजनल लैंग्वेजेस के में अपने आप को कम्युनिकेट करते हैं जो विद्यार्थी, जो स्टूडेंट, उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनको एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत है। क्योंकि जब आप एक गुड कम्युनिकेटर की बात करते हैं तो हिंदी तो आपको आती है, हिंदी में आप लिखते हैं, बेशक सब्जेक्ट नॉलेज में भी आप अच्छे हैं, लेकिन जो मार्केट में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हुए हैं और नए तरह का जॉब क्रिएट हुए हैं, तो उसमें केवल नॉलेज अपने सब्जेक्ट का होना पर्याप्त अगर होता तो जॉब की गारंटी थी, लेकिन उस नॉलेज के साथ साथ एक अच्छे कम्युनिकेटर की भी ज़रूरत है और उस कम्युनिकेशन का माध्यम इंग्लिश है।
तो ऐसी परिस्थिति में आ, मैं हतोत्साहित नहीं करना चाहता। I do not want to discourage you, और only I want to equip you, enable you to face the new challenges and at least coming challenges in the 10-15 years ahead. You know your subject, you know your language effectively in written as well as in uh, verbal, that is fine. वो आपके जीवन को उन्नत बनाएगा, लेकिन उसके साथ साथ अंग्रेजी की इतनी समझ जरूर होनी चाहिए कि आप किसी इंग्लिश किताब को पढ़कर समझ सकते हैं। कोई आपके साथ फ़ोन लाइन पर बातचीत कर रहा है, सामने आपसे बातचीत कर रहा है, उसकी बातों को आप समझ सकते हैं। आप किसी तरह से टूटी फूटी बातों में ही उसे कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो ऐसा करने पर भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के कुछ सेंटर ऐसे हैं जहां पर आपको जॉब मिलेंगे। तो बेसिकली मैं पाँच छः जो स्किल Social Science के विद्यार्थी के नाते आ, जो परिस्थितियां हमने भी फेस की, वो मैं चाहता हूं कि आप भी उन चीज़ों से, उन तत्वों से अवगत रहें, उनको समझें और समझ गंभीरता के साथ, कभी भी कैजुअल अप्रोच के साथ नहीं कि अच्छा हो जाएगा, कर लेंगे, देखा जाएगा, ये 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 बातें बिल्कुल ही नहीं होनी चाहिए। अगर आप जॉब को ग्रैब करना चाहते हैं तो आपके भीतर जुझारूपन, एक मिशन के तहत आपको काम करना होगा। अब मैं इन सारे स्किल के साथ मैदान में आना चाहता हूं कि इस के साथ साथ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के कौन कौन से दरवाजे हैं where you can go and knock and get a place. After doing your UG courses, if you do not want to continue your further educations in PG and want to, because of the certain family compulsions or personal compulsions, you want to have a job in your hand. At the same time, some professional courses you want to pursue to make your career much better. अगर ऐसी इच्छा आपकी है तो आप जॉब के कई अपॉर्चुनिटीज़ आपके हाथों में हैं, अगर ये सारी स्किल्स आपके पास हैं तब। ये सारे स्किल्स आपके पास, क्योंकि हम फिर बाद में ट्रेडिशनल जो अप्रोच और स्फेयर रहा है वो एकेडमिक्स में लॉन्ग टर्म जो रूट है उसकी भी चर्चा हम करेंगे, क्योंकि उसके लिए एक एस्पिरेंट को एक अनदर क्वालिटी होने की रखने की ज़रूरत है और वो है धैर्य, पेशेंस। धैर्य न केवल एस्पिरेंट के लिए बल्कि पेरेंट्स के लिए भी। Now it is a very hard time for a candidate of the social science as well as the parents to have this kind of uh, patience to nurture his kids to pursue a social science in the field of in, in the field of uh, in uh, academics. This is a long drawn roadmap. कई लोग अपना धैर्य खो देते हैं। It may take three years, it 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 may take four year five years even after doing your PG. और ये हमारे देश की एजुकेशन पॉलिसी का नतीजा जिस पर हम आप भी जानते हैं, तो उस पर चर्चा करने से पहले मैं आपके उन सारे अपॉर्चुनिटीज़ की बातें मैं करना चाहता हूं जो आप यूजी के बाद ग्रैब करना चाहते हैं। जैसा मैंने शुरू में भी कहा कि social science is an area which has a lot of pools of knowledge, and this world is gradually recognizing the relevance of the knowledge, न केवल यहाँ पर बल्कि दुनिया के कई देशों में। और जो एपिसेंटर है नॉलेज का अमेरिका, वहाँ पर भी इसकी प्रोफेशनल कोर्सेज से के डिक्लाइन के बाद जिस तरीके से प्रोफेशनल कोर्सेज में स्लाइड डाउन हुआ है, उसके बाद से फिर से इस बात पर चर्चा होने लगी है कि जो रियल नॉलेज है वो इन सारे Social Science और साइंस से निकल कर आते हैं। ये कभी भी मंद नहीं पड़ता, इस इसमें कभी भी कमजोरी नहीं आती, ये निरंतर रेलेवेंट बना रहता है।
यही कारण है कि इन सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक विसंगतियों को जो हमारे देश के भीतर और दुनिया के कई देशों में उभर कर सामने आई हैं, इन चीज़ों को समझने के लिए जगह-जगह पर थिंक टैंक, जिसे आज हम लोग कहते हैं, थिंक टैंक क्या है? Think tank is a kind of an organizations where the top slot, best brain of the country, they are involved in chalking out the reasons of the problems. कि अगर आर्थिक समस्या हमारे देश के भीतर है तो आखिर इस आर्थिक समस्या का कारण क्या है। तो एक थिंक टैंक खोला जाता है जिसमें पाँच सौ हज़ार उस कैपेसिटी के अनुरूप रिसर्चर की बहाली होती है। वो सारे रिसर्चर ये Social Science से आएंगे और इनकी संख्या दिन प्रतिदिन भारत में और दुनिया के अन्य देशों में बढ़ती जा रही है। Since India has become one of the emerging economy of the world, तो जब हमारी इकोनॉमी मजबूत होने लगी, दुनिया की आंखों के सामने हम एक इमर्जिंग इकोनॉमिक पावर के रूप में उभर के सामने आने लगे, तो जो ईपी सेंटर पश्चिमी देशों में था एक रिसर्चर और बाकी चीज़ों के लिए, जहाँ पर हम वहाँ दौड़ लगा कर जा पहुँचना चाहते थे, आज वो चीज़ें हमारे देश के भीतर हो गई हैं और जगह-जगह पर शहरों में कई ऐसे थिंक टैंक, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत होने लगी है और आने वाले दस सालों में ऐसे सैकड़ों रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन खुलेंगे और उस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में जॉब आपको मिलेगी। उसके लिए आपके ये सारे बेसिक स्किल्स जिनकी बातें हमने की, वो these are the weapons in your hand and you need to learn how to use these weapons for grabbing a job to your interest. अगर आप उस सारे स्किल्स को भूल जाएंगे तो हजारों थिंक टैंक, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन खुल जाएंगे, आपके लिए दरवाज़ा नहीं खुलेगा। खुल जा सिम सिम, वो आपके लिए नहीं होगा। तो इस, इस बात को आपको गंभीरता से सोचना होगा कि इन, इन सात सालों में जो आपके जीवन को निर्धारित करेगा, इकोनॉमिक गारंटी आपको देगा, उसमें किसी भी तरह का कैजुअल अप्रोच नहीं होना चाहिए।
तो एक तो थिंक टैंक की बात आ, मैंने कही। दूसरा जो महत्वपूर्ण दरवाज़ा आपके सामने है इस कोर्स के करने के बाद, जो रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से ही मिलता जुलता है, जिसे हम आजकल प्रोफेशनल सोशल एक्टिविस्ट कहते हैं, दूसरी भाषा में एनजीओज भी हम कहते हैं। पिछले तीन चार दशकों में उसमें भी अब बदलाव आ रहा है, लेकिन उस बदलाव के साथ साथ जो स्पेस जो सोशल एंटरप्रेन्योर का है वो एरिया आज भी खुला हुआ है। जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार या महाराष्ट्र के किसी ज़िले में कोई विद्यार्थी किसी कॉलेज में इनरोल्ड है तो अपने राज्य को, अपने क्षेत्र को वो विद्यार्थी बाकी दुनिया के अन्य लोगों से ज़्यादा बेहतर तरीके से जानता है, समझता है और काम कर सकता है। He has been acclimatized with the kind of conditions which prevail in the particular area. अब उन जगहों पर कोई कंपनी, कोई रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन काम करना चाहती है, जानना चाहती है कि आखिर नॉर्थ ईस्ट में, भारत के नॉर्थ ईस्ट में जो कॉन्फ्लिक्ट है वो किस कारण से है, कैसे इसको ख़त्म किया जा सकता है। The government is spending a lot of money on that. The foreign funding agencies, they are also in the line, in the queue to spend a lot of money to evolve a system, economic, political and social system in the Northeast. उसके अपने कारण हैं, व्यापार और बाकी सारी चीज़ें उससे जुड़ी हुई हैं। तो इन सारी चीज़ों को तहकीकात करने के लिए, जानकारी प्राप्त करने के लिए एक लार्ज नंबर ऑफ स्कॉलर्स की ज़रूरत पड़ती है, जो इन बातों को पता करे कि आखिर समस्या क्या है। तो वहाँ पर भी आपके दरवाजे खुले हुए हैं। ऐसे हज़ारों लाखों एनजीओज जो कई तो it is merely on the pen and paper, but at least there are thousands of NGOs which are really doing some good concrete work for the development of the country where the state failed to deliver. तो वहाँ पर भी आपके दरवाजे जॉब के रूप में खुले हुए हैं। लेकिन जैसा मैंने कहा, वहाँ पर भी वो पाँच छः क्वालिटीज़, स्किल्स, जिसमें आपका आपका वो सारे स्किल्स होना अत्यंत आवश्यक है। अगर वो नहीं है तो फिर मुश्किलात सामने आ जाएगी, फिर नहीं वो जॉब आप प्राप्त कर पाएंगे। तीसरा, media. Media is also in emerging area. After doing your UG course, you can directly make an entry into the uh, media, whether it is a print or electronic. जैसा मैंने शुरू में कहा कि ग्लोबलाइजेशन के बाद से electronic media has become a very hot spot. फिर उसमें स्लाइड डाउन हुआ। प्रिंट मीडिया जो कंटिन्यूसली एक एरिया था रिसर्चर के लिए, वो उस समय भी फेवरेट था, आज भी आज भी बना हुआ है। तो आ, मीडिया का रोल दिन प्रतिदिन महत्वपूर्ण होते जा रहा है। आपने पिछले कुछ वर्षों में देखा होगा कि मीडिया का हॉरिजॉन्टल विकास हुआ है। हॉरिजॉन्टल विकास का मतलब local media has become more important. The people want to read uh, the particular page, the particular newspaper which covers the largest and the maximum coverage of their own surroundings. अगर आप बिहार के किसी पर्टिकुलर ज़िले के हैं और वो न्यूज़पेपर उस ज़िले के बारे में ज़्यादा खबर छापता है तो आप उसको लेना पसंद करेंगे। या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी regional channels have become more important than the national channels. तो हज़ारों हज़ारों नहीं, सैकड़ों चैनल्स आज हमारे देश में खुले हुए हैं और हर एक चैनल में सैकड़ों लोग काम करते हैं। तो वो भी दरवाज़ा आपके लिए खुला हुआ है, despite provided you have all the skills which I have mentioned to you. अगर वो सारे स्किल्स आपके पास हैं तो वहाँ भी आप दरवाज़ा खटखटा सकते हैं, जॉब आपको मिल सकती है। पांचवा एरियाज कॉल सेंटर भी, जैसा मैंने कहा कि केवल कोई प्रोफेशनल कोर्स करने की जरूरत नहीं है। The kind of industries outsourcing had started and India has become the most favorite place in the world. और इसके पीछे कारण वही है, इंग्लिश। एक ज़माने में इंग्लिश हमारे लिए विरोध का काम किया, एक नेशनलिज्म का सेंटिमेंट उभारने का काम किया, उसे राजनीतिकरण हुआ। आज वही फैक्टर हमारे लिए बून बन गया है। और मैं
एक माफ़ करिएगा, एक उत्तर प्रदेश से दर्शक है, पहले उनका सवाल लेते हैं।
हम
जी, कार्यक्रम में आपका स्वागत है, कृपया सवाल पूछिए।
Sir good afternoon. Hello sir, मैं एक सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट हूँ, मेरा सिविल सर्विसेज की तरफ रुझान है।
Good afternoon.
सर मैं पीसीबी स्ट्रीम से हूँ, करंटली ट्वेल्थ क्लास में हूँ। Kindly sir recommend some courses for me. मैं ऐसे सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन करना चाहता हूँ जो मैं अगले में वो उसको सिविल सर्विसेज एग्जाम में उसको अपना ऑप्शनल बना सकूँ। तो sir kindly recommend some courses.
हम्म,
अब मैं बिल्कुल अच्छा, Social Science शुरू से ही यूपीएससी और पीसीएस एग्ज़ाम के लिए बहुत ही सुटेबल एरिया रहा है। तो उसमें जिस सब्जेक्ट का चुनाव आप आ, करना चाहते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर इसमें है कि आपकी रुचि और रुझान, कौन सा विषय आपको पढ़ने में अच्छा लगता है। Whether you like political science, whether you like Sociology, whether you like economics. तो चुनाव का पहला पैरामीटर होना चाहिए आपकी रुचि, कि जो विषय आपको पढ़ने में अच्छा लगे। उसके बाद आ, मैं, मैं ये सुझाव देना चाहूँगा आपको कि आ, उस विषय की शुरुआत के लिए आप आ, जो क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के जितने भी एनसीईआरटी के बुक हैं उसको आप ले लें और उसका एक गंभीर अध्ययन। आप आप ये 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 मान करना चलें कि एक हमारे बिलो स्टैंडर्ड है, मैं तो ग्रेजुएशन कर कर रहा हूँ या कर रही हूँ और ये क्लास टेंथ या इलेवेंथ का एनसीईआरटी मैं क्या इसको करूँ। नहीं, उसमें थॉट्स हैं, इंफॉर्मेशन है, the sequence of knowledge which will have while reading this books, वो आपका फंडामेंटल पिलर्स क्रिएट करेगा। जब आप बाद में एडवांस बुक उस पर पढ़ेंगे तो तब आपको मालूम होगा कि हमारे पिलर्स इतने मजबूत हो चुके हैं कि हम कोई भी बुक पढ़ेंगे तो वो उसका पार्ट बनता जाएगा और आप अपने पिरामिड को जितना ऊंचा ले जाना चाहते हैं ले जा सकते हैं। And that will help you while writing your answer in civil services whether of any subject. Thank you.
साथ ही इनको ये भी बता देना चाहूँगा कि अगले महीने दो, तीन, चार, पाँच तारीख को विषयवार हम लोग चर्चा करेंगे यूपीएससी का प्रिपरेशन कैसे करें, उसमें भी आप पार्टिसिपेट करें तो आपको ज़्यादा समझ में और आएगा यूपीएससी के बारे में। अभी हम लोग इधर चर्चा कर रहे हैं हर सब्जेक्ट में क्या-क्या रोज़गार का संभावना है, जैसा कि आज हम लोगों ने चर्चा की Social Sciences में, कल हिंदी पे करेंगे, इस प्रकार के हम लोग करेंगे। तो आप सर अपना कंटिन्यू करें, आप जो बता रहे थे।
हाँ, तो अब चौथा मैं, मैंने कहा कि मीडिया, और मीडिया के बाद हमने कहा कि एमएनसीज के द्वारा जो आउटसोर्सिंग के जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हुए हैं तो उसमें language has become very important component. अगर आप इंग्लिश में अच्छे से कम्युनिकेट कर सकते हैं, आपकी विषय की जानकारी वहाँ पर थोड़ी मंद भी है, and only you know the language, communication skill, the job will be at your doors. तो ये इसके अलावे भी इसके अलावे भी कई ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ इवॉल्व होकर सामने आ रही हैं जिसमें अगर ये पांचों स्किल्स में तीन चार स्किल्स भी आपके पास है, सब्जेक्ट नॉलेज आपकी मजबूत है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है, आप एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ काम कर रहे हैं।
एक और दर्शक हैं नागपुर से, उनका सवाल लेते हैं। जी, कार्यक्रम में आपका स्वागत है, कृपया सवाल पूछिए।
हेलो सर।
जी, सवाल पूछिए।
हाँ मैं हाँ मैं सवाल पूछना चाहूँ हाँ पाठेकर पाठेकर सर पाठेकर बोल रहा हूँ। हाँ सर मैं हाँ, मैं ये पूछना चाहता हूँ आपसे कि आप आज तो प्योर प्योर साइंस का ज़माना है और प्योर साइंस के ज़माने में आ, आप बोल आप बोल रहे हैं कि भाई अभी ये Social Science के हिसाब से हम करियर कैसा बनाएँगे तो आज तो गवर्नमेंट की सारी पॉलिसी और प्लानिंग तो सभी इंडस्ट्रीज टेक्नोलॉजी स्पेस साइंस और क्या बोलते हैं उसको इसके ऊपर डिपेंड करती है।
जी जी।
और आप बोल रहे हैं कि भाई इसका Social Science की इसमें अभी करियर बनाएँगे तो आप कैसे बना सकते हैं, क्या रास्ते उसके खुले हो सकते हैं, आप बताइए।
नहीं, आपका आ, सवाल जायज़ है, लेकिन प्योर साइंस और साइंस में भी अगर आपका Social Science का एक बैकग्राउंड है तो आप एक पर्सपेक्टिव में देख सकेंगे चीज़ों को। अगर विज्ञान में कोई भी मशीन बनाना है तो भारत के संदर्भ में कैसे बनाएँ, ये सोचना पड़ेगा और उसका जो पर्सपेक्टिव देगा उसको Social Science ही देगा। आपका क्या कहना है सर?
अब, अब मैंने शुरू में बताया था कि अगर आप Social Science के विद्यार्थी हैं तो जिस तरीके का नॉलेज आपको इस कोर्स के दौरान हासिल होता है वो वो परमानेंट फ्यूचर है।
हम्म।
समाज का निर्माण, राष्ट्र का निर्माण, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का निर्माण, जो परमानेंट फ्यूचर आज से दो साल हजार साल पहले था, आज भी है। बाकी जितने प्रोफेशनल कोर्सेज हैं उसमें उतार चढ़ाव आ रहा है। मैनेजमेंट कोर्स मैंने बताया कि तीन दशक पहले सामने आया और फेवरेट हो गया, फिर उसमें स्लाइड डाउन हुआ। लेकिन ये Social Science के जो सारे फीचर्स हैं, जो नॉलेज आप अंडर ग्रेजुएशन में गेन करते हैं, वो परमानेंट फीचर्स है और वो हमेशा आपके साथ रहेगा। तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी उसके साथ ही साथ चलती रहेगी, उसमें कोई बदलाव नहीं आएगा अगर आप अपने जो कोर्स कर रहे हैं उसके प्रति ईमानदार और वफादार हैं। तो
और निश्चित तौर पे अगर केस स्टडीज के तौर पर कोई सक्सेसफुल व्यक्ति का इतिहास में अगर कोई सक्सेसफुल रहा है तो उसको अगर हम लोग देखें तो कई पहलुओं को सामने आएँगे, उस पर हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन पहले एक नागपुर से दर्शक उनका सवाल लेते हैं। आ, नमस्कार, कृपया अपना सवाल पूछिए।
Sir, my question is, the biggest challenge in this era of globalization before social sciences is to stop the uh, deterioration of human values.
hmm. Ji
Nowadays, we have consistently deterioration of human values.
Hmm.
Human values are getting degraded day by day.
Hmm.
So how social science is going to face this challenge? In spite of so many efforts from social scientists, so far we have not been able to uh, stop or check the deterioration of human values. So how in this era of globalization are we going to uh, solve this problem?
Uh, this is very relevant questions, uh, uh, friend. Uh, there is no doubt about it, because the, the market forces, the kind of job which have created, uh, they created a challenge at the same time. We might have been reading in the newspaper that uh, late night uh, woman uh, has been victimized, and uh, there is there is a problem in the offices where where the money becomes uh, the motivating factor, uh, whereas the human values have continuously declining.
Everything.
This is a great challenge, and the challenge we need to repose means here we would like to uh, make the distinctions, distinction, distinction in terms of the flows of ideas which have come through globalizations. Globalize, when we study the globalization, we study the negative and positive factors of the globalizations. The kind of values we have been accustomed to in India are completely different from the Western values. And here the we need to differentiate between the westernization and modernizations. Westernization is not modernization. We need to cultivate our own strong social values which we have gained from our forefathers that need to be there, and it, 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 it can work as a shield. It can work as a shield against the kind of forces which are coming in the form of globalization. Globalization जब शुरू हुआ है तो वो अनबीटेबल है, वो होगा ही। अगर उससे हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं, वो हमारे सामने है, लेकिन उस परिस्थिति को निपटने के लिए हम अपने अपने कवच को कितना मजबूत बनाएंगे वो जरूरी है कि हम अपने सभ्यता संस्कृति से जो हमने गेन किया है उसको हम अपने भीतर लाएं। वही शील्ड का काम करेगा कि अमेरिकी अमेरिकन कल्चर या वेस्टर्न कल्चर से हम अपने बच्चे को, अपने परिवार को, अपनी संस्कृति को अक्षुण्ण रख पाएं रख पाएंगे।
And the initiative has been taken by the government that every corporate house need to adopt a CSR, corporate social responsibility, mm. where the training is going to be given and kind of sensitivity training, etc., so that it will help uh, in a way or other way.
हाँ हाँ in protecting our values.
Yeah. So naturally, the people will working in corporate will come to know about the other other factors which are affecting the society and how this will help to in uh, in international uh, welfare, you can say.
That is true. That is true.
So this is a good question really, and we have accepted the challenge. So naturally, the, we'll overcome the challenge and will turn out to be a kind of opportunity.
This uh, this is ongoing process. Uh, this is ongoing process. This kind of problem will definitely will come, and we need to.
Yeah. We have another question from the Nagpur.
Uh,
So uh, uh, please ask your question.
मैं
गांव, मैं गांव से लड़का हूँ, से मान लीजिए गढ़चिरौली का।
जी जी जी।
मैं बीए करता हूँ या बीएससी करता हूँ या बीकॉम करता हूँ। मैं एक बहुत गरीब गांव से हूँ मान लीजिए, and I am I want to do my career. मैं सिटी में नहीं आ सकता क्योंकि मेरी फैमिली उतना अफोर्ड नहीं कर सकती है। तो क्या गवर्नमेंट मेरे लिए कुछ प्रोविजन कर रही है? क्योंकि मुझे जॉब भी चाहिए, मुझे अपनी फैमिली को चलाना है, और मैं सिर्फ बीए कर सकता हूँ क्योंकि दसवीं में बारहवीं में पचास परसेंट के ऊपर मुझे मार्क्स नहीं है। तो क्या मेरे लिए कुछ प्रोविजन हो रहा है?
है, गवर्नमेंट के स्तर पर बहुत सा प्रयास है, लाइक फेलोशिप का है, अलग म, म, तरीका है।
हाँ, कई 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 जैसा मैंने कहा कि एक तो बीए करने के बाद जो जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के जो एरियाज़ हैं वो आपके दरवाजे खुल जाते हैं। आपको पीसीएस, आईएएस या पीओ या अन्य किसी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए एमए पीजी करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक तो वो लाइसेंस आपको मिलता है जहाँ पर आप इस परीक्षाओं के द्वारा आप अपने करियर को एक बहुत ही दुरुस्त जगह पर पहुँचा सकते हैं। दूसरा जो एरियाज़ हमने बताए कि आप गांव के आप गांव के रहने वाले हैं, हम लोग भी गांव से ही आए हैं, लेकिन जो ईमानदारी के साथ अपने कोर्स को आप बीए कर रहे हैं, ईमानदारी के साथ आप करते हैं और उसमें बेहतर करने की कोशिश करें, क्योंकि देखिए हमारे देश में जब देश आज़ाद हुआ था उस समय हायर एजुकेशन में less than one percent of total population engage था। आज हमारे देश में ट्वेल्व परसेंट से ज़्यादा है। यूजीसी और बाकी नियामकों जो नीति निर्माता हैं वो इस स्ट्रेंथ को 15 से 20 परसेंट तक ले जाना चाहते हैं। विकासशील विकसित देशों में ये संख्या 25 परसेंट से ज़्यादा है। तो भीड़ लंबी है, भीड़ लंबी है, गांवों से आने वालों की भी तादाद बहुत लंबी है। उसमें आप अगर संगीन हैं, आप गंभीर हैं अपने विषय के प्रति, तो निश्चित रूप से दरवाजे आपके खुले हुए हैं। अपॉर्चुनिटीज आने वाले समय में लाखों में, करोड़ों में होगी, केवल क्षमता आप में होनी चाहिए कि उसे प्राप्त किया जाए। वो वेपन्स आपके पास हैं, उस वेपन्स को how to utilize, operationalize this weapons, that depends on you.
है, केवल विश्वास होना चाहिए। और जैसा कह रहे हैं कि बीए अगर करेंगे तो बीए होने करने के बाद तो वर्ल्ड का सब टफेस्ट एग्जाम जो कहा जाता है यूपीएससी को, सिविल सर्विस को, उसको भी क्रैक आप कर सकते हैं और अच्छे पद को पा सकते हैं। तो निश्चित तौर पे अगर विश्वास है, आप मेहनत करते हैं तो आप परीक्षा में सफल होंगे, तो ये बड़ी बात है। और जैसा कि अभी Dr. Satish Kumar जी आपको बता रहे थे, कई तरह के फेलोशिप, कई तरह के पुरस्कार की भी व्यवस्था राज्य के स्तर पर, केंद्र सरकार के स्तर पर है। इसके अलावा कई प्राइवेट संस्थाएं भी आपको मदद देती है। और आजकल तो जिस तरह के हम अभी बता रहे थे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसके तहत भी बच्चों को पढ़ाया जा रहा है। और गवर्नमेंट का यह भी प्रयास है कि कैसे उच्च शिक्षा के क्षेत्र में लोगों को प्रोत्साहित किया जाए, क्योंकि जी आर जो अभी है से ट्वेल्व परसेंट के आसपास है और सरकार की ख्वाहिश है कि इसको पंद्रह से बीस परसेंट को बहुत जल्दी पहुंचाया जाए। तो इस उम्मीद के साथ कि आपको हर तरह से मदद मिलेगा, केवल आप अपनी पढ़ाई जारी रखें और अपॉर्चुनिटी कहाँ कहाँ है उसको देखते रहें तो आपको सफलता ज़रूर आपके पास आएगी। इस उम्मीद के साथ आज के लेक्चर को विराम देते हैं। आप सबको धन्यवाद और आपकी ओर से Dr. Satish Kumar को भी बहुत बहुत धन्यवाद, जिन्होंने समाजशास्त्र के क्षेत्र में क्या क्या से कौन कौन अवसर हैं और किस प्रकार उस अवसर को आप प्राप्त कर सकते हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छे तरह से हम लोग को बताया। तो इस तरह उम्मीद के साथ कि आपको अच्छा लगा होगा और आपके आपके कैरियर को पाने में लाभदायक भी साबित होगा। तो आज के लेक्चर को विराम और कल हम लोग चर्चा करेंगे हिंदी के क्षेत्र में कौन कौन से अवसर हैं, वो भी देखना ना भूलें। तो आप इस उम्मीद के साथ आप सबको धन्यवाद और आपकी ओर से Dr. Satish Kumar को भी बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.